अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खुश होंगे। चलें जी, आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। ये सुबह का टाइम है, सिक्स ओ क्लॉक में बच्चों का ना स्कूल लंच रेडी कर रही हूँ। बच्चों को मैंने उठा दिया था तो वो माशाल्लाह नाश्ता कर रही हैं। तो नाश्ता ना वो बहुत लाइट करते हैं सुबह के टाइम, उनसे इतना हैवी खाया नहीं जाता। तो कहते हैं कि मम्मा हमें ना लंच में हमें दे दें। तो सुबह को सिर्फ चाय बिस्किट या चाय रस्क लेके जाते खाते हैं, फिर स्कूल जाते हैं। तो फिर मेरी कोशिश होती है कि स्कूल स्कूल लंच में ना उनको मैं अच्छा सा लंच रेडी करके दे दूँ। तो फ्राइज़ तो उनके मस्ट होते हैं, वो तो डेली लेके जाते हैं माशाल्लाह। तो फ्राइज़ इधर रेडी कर रही थी, साथ फ्रेंच टोस्ट है। तो इधर इनका मैं लंच रेडी कर रही हूँ। लंच बॉक्स अब इनके मैं रेडी कर दूँगी। साथ में मैं फ्रूट्स वगैरह भी दे देती हूँ जो वो शौक़ से खाते हैं। एप्पल कट करके डाल दिया था, साथ ही लंच बॉक्स रेडी कर दिया था। लंच बॉक्स रेडी करने के बाद बच्चों को स्कूल भेज के फिर साथ ही ना मैं फिर दोपहर के खाने की तैयारी शुरू कर देती हूँ, क्योंकि दोपहर का खाना जब रेडी हो जाए ना तो फिर सुकून रहता है। क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है तो मेरी कोशिश होती है कि बारह बजे तक ना मेरा लंच रेडी हो जाए, तो उसके बाद फिर मैं बाकी के काम करती हूँ। तो मैं चिकन बिरयानी बना रही हूँ। चिकन बिरयानी की रेसिपी ऑलरेडी ना मेरे चैनल पे है, तो जो नए हैं तो वो मेरे जाके चैनल पे देख सकते हैं। तो आज आपने मेरा थंबनेल देख लिया होगा कि मैं आज आप लोगों के साथ ना अपनी बच्चियों के लॉन के ना ड्रेस की डिज़ाइनिंग शेयर करूँगी। तो जैसे जैसे मैं उनके ड्रेस स्टिच करवाती रहती हूँ तो मेरी कोशिश होती है मैं आपके साथ शेयर करूँ, ताकि आपको भी आइडिया हो जाए, किसी ने ड्रेस बनवानी हो तो वो भी बनवा सकते हैं। तो ये मैं स्टिच करवाती हूँ, लेकिन डिज़ाइनिंग मैं खुद करवा करती हूँ ना, सारी सारा स्केच बना के उनको देती हूँ। तो ये ना पठानी स्टाइल फ़्रॉक है, इसके साइड पे ये प्लेट्स वगैरह डाले हुए हैं। तो जिनको स्टिचिंग आती है उनको तो आइडिया हो जाएगा। और ये ना बने बनाए ये मिल जाते हैं मार्केट से इजीली ये गले ना। तो ये ऊपर गला और नीचे पॉकेट स्टाइल में बनवा दिया है और सिल्वर कलर की डोरी अंदर लगवाई है। ये डोरी ना सिल्वर गोल्डन कलर में इजीली मिल जाती है। तो इसकी ओवरऑल लुक है, तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अगर आपको पसंद आए। तो गर्मी में ना वैसे भी खुले खुले ड्रेस बच्चों को अच्छे लगते हैं। और ये नेक्स्ट वाला जो है ये ऑफ वाइट कलर में है, ये स्टार्स वाला प्रिंट है ना। तो इसके ऊपर भी अगेन वही मैंने गोल्डन कलर की गोरी डोरी लगवाई है, जो मैंने सिल्वर कलर की जो मैंने उस पर लगवाई है। तो ये डोरी ना लगवाने से ना इसकी बहुत अच्छी डिटेलिंग हो जाती है, बहुत अच्छी इसकी लुक आती है। ये जो रेडीमेड ड्रेस होते हैं जैसे जे डॉट के ज़्यादातर जो ड्रेसिंग होती है ना उन पर यही डोरी यूज़ होती है। तो ऐसे आप बच्चों की हल्की फुल्की जैसे लॉन के होते हैं, होते तो सिंपल हैं, लेकिन हम उन्हें खुद लेसेस वगैरह लगा के ना उनको स्टाइलिश बनवा सकते हैं। और ये थर्ड वाला जो है ये ग्रीन कलर में जिगार्ड का है, ये भी लेफ़्ट ओवर पीसेस थे मेरे पास।
तो उसको मैंने फिर ये ज्वाइन करवा के, तो ये भी मेरे पास पैच था तो ये ऊपर नेक लाइन पे लगवा दिया, साथ रेड कलर की मैंने पाइपिंग करवा दी, क्योंकि रेड कलर का मैंने कंट्रास्ट गरारा बनाया है इसके साथ। तो ये एक एक दफ़ा वॉश हो चुका है, इसलिए आपको ऐसे लग रहा होगा। ये दफ़ा मेरी बेटी ने पहन लिया है। तो आपको पता है कि लॉन के ड्रेस एक दफ़ा यूज़ हो जाए तो फिर एक वन वॉश के बाद ऐसी लुक हो जाती है। अच्छा, इसके नीचे ना फिर मैंने ये जिगार्ड की जो मैंने गरारा बनवाया ना उसकी पट्टी, और नीचे फिर मैंने ये किरण लैस लगवाई है जिसका कंट्रास्ट है। ये भी माशाल्लाह पहना हुआ बहुत अच्छा लगता है। अब जैसे आपके पास लेफ़्ट ओवर पीसीज हों तो आप उसके साथ कंट्रास्ट करवा के ना ऐसे ड्रेसिंग कर सकती हैं। ये जस्ट मैं आपको आइडिया दे रही हूँ कि मैं अपनी बच्चियों के बनवाती हूँ, तो जिनकी बच्ची हैं तो उनको भी आइडिया मिल जाए और वो भी इजीली अपनी बच्चियों के ड्रेस तैयार करवा सकती हैं। और ये वाले भी मेरे पास मैंने स्टिच करवाए थे कुछ दिन पहले, तो ये भी आपके साथ शेयर करती हूँ। ये भी मेरे ड्रेस में से ये पीसेस बचे थे, लेफ़्ट ओवर पीसेस ना। तो आपको पता है कि जैसे ब्रांड के ड्रेस होते हैं उसमें से काफ़ी पीसेस बच जाते हैं, स्पेशली ब्रांड के ड्रेसेस में से। तो छः से सात साल की बच्ची के ना इजीली ये शर्ट तैयार हो जाती है, आप साथ टाइट्स ले सकती हैं। अच्छा, ये जिगाड़ का प्रिंट है, ये सफ़ायर की मेरी शर्ट थी, उसमें से ये लेफ़्ट ओवर पीसेस बचे थे। तो ये आपको पता है कि जो लेफ़्ट ओवर पीसेस होते हैं वो लंबाई में ही होते हैं, तो उसको फिर हमने ऐसे पैनल्स की शेप में फ़्रॉक स्टिच होती है। ये एयर लाइन ना मैंने शर्ट स्टिच करवाई है, तो इसके ऊपर गोल्डन कलर की ये ओपन स्टाइल में डोरी लगवा दी है और ऊपर नेक लाइन पे भी ऐसे डोरी लगवा दी है और नीचे इसके टसल्स लगवा दिए थे। और ये है थर्ड वाला जो है, इसके ये है चिकन चिकन वाला फैब्रिक है ये। इसके नीचे भी वाइट कलर की पाइपिंग करवाई है, ये गोल दामन वाली बनवाई है, इसके छोटे चाक हैं। तो चाक वाला डिफरेंट स्टाइल होना चाहिए ना, ये नहीं कि सेम ही हम बच्चों के बनवाते रहें। तो साथ टाइट्स वगैरह आप बनवा सकती हैं, साथ ऊपर नेक लाइन पे पाइपिंग वाइट कलर की, क्योंकि वाइट इसके साथ टाइट्स है। और स्लीव्स पे ये बो वाली डिज़ाइनिंग करवाई है। ये भी छः साल की बच्ची का ड्रेस है, ये भी पहना हुआ बहुत अच्छा लगता है, गोल दामन और छोटे चाक हों। ये भी लेफ़्ट ओवर पीसेस में से बना है। और ये जो लास्ट वाला है ये भी लेफ़्ट ओवर पीसेस थे। अच्छा, ये ना दो शर्ट्स में से मेरे बचे थे ना लेफ़्ट ओवर पीसेस, एक चिकन और वाइट ये लैदा थी, और शॉकिंग पिंक और जो बैक साइड पे शॉकिंग में प्रिंट है ये लैदा थी। तो पीस कम थे तो इनको भी कंट्रास्ट किया है मैंने। अब यही इस पे डिज़ाइनिंग का जो होता है ना कि माइंड बनाना पड़ता है कि हमने कैसे डिज़ाइनिंग करनी है। अच्छा, ये चिकन वाला ऊपर मैंने नेकलाइन पे इस पर स्टाइलिंग डिज़ाइनिंग कर दी है, और वाइट और शॉकिंग पिंक कलर की फर्स्ट फ्रंट है उधर उसकी पैनल्स बना दिए, लगा दिए कलियां बना के, और बैक साइड पे ये प्रिंटेड कपड़ा लगा दिए, वाइट कलियां लगा दी। आप ये शॉकिंग पिंक टाइट्स का भी बना सकती हैं, वाइट टाइट्स के साथ भी बना सकती हैं। ये इसके ओवरऑल लुक है।
तो आप आपके पास भी अगर ऐसे पीसेस हैं तो आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं, आप इजीली ऐसी डिज़ाइनिंग कर सकती हैं बच्चों की हल्की फुल्की। तो मुझे दीजिए इजाज़त। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगे, आपको डिज़ाइनिंग अच्छी लगे तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।